तो दोस्तों शुरू करते हैं। आज की वीडियो में अपन देखेंगे सिन्धु घाटी सभ्यता या Indus valley civilization. ठीक है, तो इसके पहले अपन कवर कर चुके हैं महाजनपदा, गुप्ता और मौर्य काल, तीनों प्लेलिस्ट में मिल जाएगी आपको। और आज हम कवर करेंगे सिन्धु घाटी सभ्यता। और इसके बाद इसके बाद वीडियो में अपन वैदिक काल भी कवर कर लेंगे, तो अपना 90% मेजर मेजर पार्ट जो है प्राचीन भारत का कवर हो जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी को शुरू करते हैं। अधोतिहासिक काल। अधोतिहासिक काल क्या होता है ना कि वह काल जिसके लिखित साक्ष्य मौजूद है परंतु अब तक उन्हें पढ़ा नहीं जा सकता, जैसे सिन्धु घाटी सभ्यता भारत की प्रथम नागरिक सभ्यता मानी जाती है। ठीक है, ये जो स्टेटमेंट फॉर्म में लिखे हुए हैं मतलब ये क्वेश्चन आ रखे हैं। ठीक है, लिपि की बात करें तो भावचित्रात्मक, चित्रात्मक, चित्राक्षर। अन्य नाम की बात करें तो सर्पिलाकार लिपि, गौमूत्र लिपि, ब्रूस्टोफेडॉन लिपि और ब्रूस्टोफेदस लिपि और ब्रूस्टोफेदम लिपि। ठीक है, होती क्या है ब्रूस्टोफेदम? दाएं से बाएं लिखी और सेकंड लाइन बाएं से दाएं। ठीक है, पहली लाइन दाएं से बाएं और फिर पहली लाइन दाएं से बाएं फिर बाएं से दाएं। ये देखिए ना, ये इस पूरे पैटर्न को सर्वप्रथम इस लिपि को पढ़ने का प्रयास किया था वेडन महोदय द्वारा। ठीक है, साक्ष्य लिपि के साथ साक्ष्य की बात करें तो लिपि के साथ हड़प्पा के कब्रिस्तान, ठीक है, धौलावीरा के साइन बोर्ड या सूचना पट से मिली है। नेक्स्ट देखते हैं सिन्धु घाटी सभ्यता का अतीत। तो हड़प्पा का उल्लेख सर्वप्रथम चार्ल्स मेसन ने 1842 ईस्वी में प्रकाशित अपने लेख भारत में प्राचीनतम नगर हड़प्पा का उल्लेख किया। किसमें किया? अपने लेख भारत में प्राचीनतम नगर हड़प्पा का उल्लेख किया 1842 में चार्ल्स मेसन ने। नेक्स्ट देखते हैं अठारह सौ इक्यावन में, अठारह सौ इक्यावन एंड अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, ठीक है, अलेक्जेंडर कनिंघम ने हड़प्पा के टीलों का सर्वेक्षण किया। और इसमें इंपॉर्टेंट वाली बात यह है कि एक कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है, ये आपको पता ही होगा। ठीक है, कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में कराची से मुल्तान रेलवे लाइन बिछाते समय बटन बंधुओं के आदेश से पहली बार हड़प्पा के टीले से कुछ ईंटें निकाली गई, ठीक है, जिससे छुपी हुई सभ्यता प्रकाश में आई। ओके, जॉन बटन और विलियम बटन ये दो भाई थे, इन्होंने इन्हीं को हम बटन बंधु कहते थे। तो जब ये रेल बिछा रहे थे ना, तब इनको मिली थी ईंटें, तब उनको पता चला नहीं यहाँ पे एक वेल सिविलाइज्ड शहर था। अठारह सौ निन्यानवे और उन्नीस सौ पाँच ईस्वी के दौरान लॉर्ड कर्जन भारत के गवर्नर जनरल वाइसराय थे। इन्होंने उन्नीस सौ चार ईस्वी में भारत पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग की स्थापना की। क्वेश्चन ये पूछ रहा था कि भारत भारतीय पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग की स्थापना किसके काल में हुई, कौन गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था उस समय, तो कर्जन थे। ओके, नोट की बात करते हैं तो भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना अठारह सौ इकसठ ईस्वी में ए कनिंघम द्वारा की गई।
ये भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना एक अधिनियम अठारह सौ इकसठ में की है, लेकिन भारतीय पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग की स्थापना, ठीक है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना की गई गवर्नर जनरल कर्जन द्वारा। इसके कार्य क्या थे? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के कार्य थे प्राचीन भारतीय प्राचीन इमारतों, स्मारकों, नगरों, किलों, पुरातत्व पुरा स्थलों इत्यादि का सर्वेक्षण करना। और इसका प्रथम निदेशक कौन थे? तो John Marshall. John Marshall Marshall के नेतृत्व में ही उन्नीस सौ बीस इक्कीस में राय बहादुर दयाराम साहनी ने सिंधु घाटी सभ्यता के प्रथम स्थल हड़प्पा की खोज की व उत्खनन करवाया। यहाँ तक क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का नामकरण। इस सभ्यता हेतु नाम प्रयोग किए जाते हैं कौन कौन से? तो सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु नदी के किनारे स्थित होने के कारण इसे सिंधु घाटी सभ्यता बोला जाता है। सर्वप्रथम जॉन मार्शल ने यह नाम दिया, ठीक है। फिर इसको बोलते हैं सिंधु सिंधु सभ्यता हो गया ये कि सिंधु नदी किनारे, फिर सिंधु घाटी सभ्यता। इसको डॉक्टर रफीक मुगल द्वारा प्रयोग किया गया सिंधु घाटी सभ्यता। और हड़प्पा की बात करें तो वर्तमान प्रचलित नाम है जो कि प्रथम उत्खनित स्थल के आधार पर रखा गया है। जो पहली सिटी उत्खनित की गई थी ना वो हड़प्पा थी, इसलिए इसको हड़प्पा सिविलाइजेशन भी कहते हैं, ठीक है, सभ्यता भी कहते हैं। अगला देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार। तो भारत, पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान, ये तीनों देशों में इसका विस्तार है। सबसे पहले अपने भारत देखेंगे, सर्वाधिक विस्तार है भारत में। अपने भारत में सर्वाधिक स्थल गुजरात में है, ठीक है। अब ये मैप में देख लेते हैं। सबसे देखिए ये इंडिया के मैप पे आप देखेंगे तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ में कौन सा है। तो आप देखिएगा कि मांडा सबसे ऊपर, फिर सुक्तांगडोर, ठीक है, पश्चिमी में है, सबसे उत्तरी में मांडा है, सबसे पश्चिमी में सुक्तांगडोर है जो कि प्रेजेंटली बलूचिस्तान में स्थित है। आलमगीरपुर प्रेजेंटली जो सबसे पूर्वी में है मेरठ में है, और दक्षिणी में दैमाबाद जो कि एम एच महाराष्ट्र में है, ठीक है। बात करते हैं अफगानिस्तान के, सबसे कम विस्तार है, सबसे कम स्थल केवल दो है, और सबसे उत्तम भाग मुंडीगाक और शोधगोई। अगला देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के छोर। संपूर्ण क्षेत्र की बात करें तो बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर का था, ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता का, ठीक है। और मांडा जम्मू कश्मीर में चेनाब नदी को भी बोलते हैं, ओके, चेनाब नदी के किनारे बसा हुआ है मांडा, ठीक है, उत्तरी सबसे है। सो और जो सबसे उत्तरी पार्ट है ना सिंधु घाटी सभ्यता का, वह है मांडा जो कि चेनाब नदी किनारे है। बात करते हैं आलमगीरपुर। आलमगीरपुर सबसे पूर्वी है, मेरठ यूपी में प्रेजेंटली है। नदी हिंडन नदी किनारे बसा है। हिंडन कौन सी नदी? यमुना की सहायक है, जो आज के समय में मोस्ट पॉल्यूटेड रिवर है। बात करते हैं दैमाबाद, अहमदनगर महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। नदी प्रवरा जो कि गोदावरी की सहायक है। देखिए किसी भी सिविलाइजेशन को, ठीक है, किसी सभ्यता को बनने के लिए नदी आसपास होगी। जैसे एक बेसिक कॉन्सेप्ट है कि कोई नदी है तभी वहाँ नेशनल पार्क होगा, बायोस्फीयर रिजर्व होगा ना, वैसे ही है कि अगर कोई सिविलाइजेशन वहाँ बसनी है, ठीक है, तो वहाँ पे एक नदी जरूर होगी जो भी वेल प्रोमिनेंट होगी। फिर सुक्तांगडोर, मकराज बलूची, दास नदी दस्त के किनारे।
ठीक है, उत्तरतम की बात कर लें तो मुंडीगाक व शोध गई, वही जो अभी ऊपर देखे ना अफगानिस्तान वाली। आगे देखते हैं पुरास्थल देखेंगे, ठीक है, पुरास्थल और पुरास्थल का नाम, ठीक है, क्षेत्र, पुरास्थल, पुरास्थल और उसका नाम। तो अफगान केवल दो स्थल, मुंडीगाक और शोधकोई। बलूचिस्तान मेहरगढ़, रानाघुड़ई, शुक्तांगडोर, शुक्ताको, बालाकोट, ठीक है, क्वेटा घाटी, कुल्ली और डाबरकोट। सिंधु पंजाब, सिंधु पाकिस्तान की बात करें तो अली मुराद, मोहनजोदाड़ो, आमरी, कोट दीजी एंड चन्हूदड़ो। पंजाब की बात करें तो रहमान डेड़ी, जलीलपुर, हड़प्पा, डेरा इस्माइल खान। ओके, अपने भारत की बात करते हैं तो पंजाब रोपड़, संघोल, चक एटी सिक्स और बाड़ा। हरियाणा की बात करें तो कुनाल, मिताथल, राखीगढ़ी, बनावली और बर्राना। यूपी की बात करें तो आलमगीरपुर, बड़ा गांव और हुलास। राजस्थान की बात करें तो बालाथल, कालीबंगा। एंड गुजरात, एंड गुजरात में सब सर्वाधिक है तो लोथल, धौलावीरा, रोजद, रंगपुर, प्रभासपतन, सुरकोटड़ा, देशलपुर, नागेश्वर। कश्मीरी शाही सबसे नवीन स्थल, ठीक है, कश्मीरी शाही सबसे नवीन स्थल है। और नागेश्वर सिंधु सिन्धु घाटी सभ्यता को भारत के पश्चिमी बिंदु, सिन्धु घाटी सभ्यता का भारत में पश्चिमी बिंदु। बात करते हैं सिन्धु घाटी सभ्यता में पाई जाने वाली प्रजातियां निर्माता, ठीक है। तो नोट, सिन्धु घाटी सभ्यता कांस्य यूनानी सभ्यता मानी जाती है, ये भी याद रखिएगा, कांस्य यूनानी सभ्यता मानी जाती है। प्रजातियों की बात करें तो प्र प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई ऑस्ट्रेलियाइड, भू भूमध्य सागरीय सर्वाधिक साक्ष्य मिले हैं, अतः इन्हें ही सिन्धु घाटी सभ्यता का निर्माता कहा जाता है, ठीक है। से अल्प अल्पाइन और मांगो मंगोलियन और मंगोलाइड। ओके, तो ये ट्रिक था प्रभु से अल्प मांगो, तो प्रा मतलब प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड और भू मतलब भूमध्य सागरीय, अल्प मतलब अल्पाइन, मांगो मतलब मंगोलियन मंगोलाइड। ओके, अगली बात करते हैं, देखेंगे स्थल, उत्खनन वर्ष और उत्खननकर्ता की मतलब किसने खोज की और स्थिति। सबसे पहले होते हैं हड़प्पा की। तो हड़प्पा की खोज हुई 1921 में, किसके द्वारा? राय बहादुर दयाराम साहनी जी द्वारा, ठीक है, आर डी साहनी इन्हीं को बोलते हैं। कहाँ स्थिति? पंजाब प्रांत पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में स्थित है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं मोहनजोदाड़ो। 1922 में राखालदास बनर्जी जी ने खोजा था, खोज करता था इसके। सिंधु प्रांत पाकिस्तान में लरकाना जिले में स्थित है। चन्हूदाड़ो की बात करें तो 1930 से 31 में खोज हुई थी इसकी और खोज हुए थे एन सी मजमूदार, ठीक है। उत्खनन एवरेस्ट मैके, सिंधु प्रांत पाकिस्तान। सुक्तांगडोर की बात करें तो 1927 आर एल स्टाइन और बलूचिस्तान में प्रेजेंटली स्थित है। रोपड़ की बात करें तो उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ पचास से इक्यावन में खोजा गया, उन्नीस सौ पचास से इक्यावन में किसके द्वारा? तो बीबी लाल ने खोजा पहली बार उत्खनन यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा उन्नीस सौ छप्पन में। और फिर ये कहाँ अभी प्रेजेंटली है? अपने भारत पंजाब में।
बात करते हैं राखीगढ़ी की, तो राखीगढ़ी खोज सूरज भान व रफीक मुगल, उत्खनन अमरेंद्र नाथ हरियाणा। धौलावीरा की बात करें तो खोज उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ के बीच हुई है, उत्खनन हुआ है लेकिन खोज पहले हो गई थी पर उत्खनन हुआ है उन्नीस सौ नब्बे से इक्यानवे के बीच। Jagpati Joshi, R S Bisht, Kutch, Gujarat, presently area है जो। आलमगीर की बात करें तो इसकी खोज हुई उन्नीस सौ अट्ठावन में, व्यापक रूप से उत्खनन पंजाब यूनिवर्सिटी के तत्वावधान में किया गया। और इसकी खोजकर्ता कौन थे? यज्ञदत्त शर्मा। प्रेजेंटली कहाँ पे स्थित है? तो मेरठ, यूपी। बात करते हैं नगर और नदी, कौन सा नगर किस नदी किनारे स्थित है? ये क्वेश्चन काफ़ी बार आया मिलाने के लिए। हड़प्पा रावी नदी के और मोहनजोदाड़ो, चन्नूदाड़ो और कोटदीजी, ये तीनों सिंधु नदी के किनारे हैं, ठीक है, ठीक है। एम सी के मोहनजोदाड़ो, चन्नूदाड़ो और कोटदीजी, याद रखिएगा सिंधु नदी के किनारे हैं, ठीक है। रोपड़ और बाड़ा ये दोनों नगर सतलज नदी के किनारे हैं, ठीक है। रोपड़ बाड़ा आर बी एस, ठीक है। और ऐसे कुछ कुछ याद कर लीजिएगा तो यहाँ याद रहेगा, ठीक है। कालीबंगा की बात करें तो प्राचीन सरस्वती घग्गर नदी, ठीक है, जुजदती, और इसी को ही बोलते हैं। बनावली की बात करें तो प्राचीन सरस्वती नदी, शुक्तांगडोर की बात करें तो दाशकी नदी, शक्त को शोक्ता कोह की बात करें तो शादीकोर और बालाकोट की बात करें तो विंदार नदी या अरब सागर, ठीक है। और रंगपुर और रोजदी की बात करें तो मादा मादर नदी के किनारे, लोथल भोगवा नदी, ओके, और भगत राव नर्मदा नदी, आलमगीरपुर हिंडन, दैमाबाद प्रवरा नदी, मालावड़ ताप्ती नदी। अगला देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख नगर, ओके, तो हड़प्पा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे आप क्या करेगा, किसी भी एक नगर की प्रमुख विशेषताएं उठा लेगा और पूछेगा कि ये किस नगर की विशेषता थी, या फिर आपको नगर दे देगा, उसकी विशेषताओं के ऑप्शन दे देगा, तो आपको चूज करना होगा किसमें से कौन सा अप्रोप्रिएट सही है। तो ध्यान से देखिएगा इसको। हड़प्पा खोज व प्रथम उत्खनन 1921 में हुई, किसके द्वारा? राय बहादुर दयाराम साहनी जी द्वारा। नदी रावी नदी के बाएं तट पर स्थित है, कहाँ? पंजाब प्रांत के मोंटीगोरी, वर्तमान शाहीवाल, ठीक है, मोंटीगेरी में जो कि वर्तमान साहिवाल में है। इसका व्यापक रूप से उत्खनन दो बार हुआ, पहला हुआ 1926 में, ठीक है, माधव स्वरूप वत्स ने, और दूसरा हुआ 1946 में मार्टिन व्हीलर द्वारा। यह नगर दो भागों में विभाजित था। The important point is there, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यह नगर दो भागों में विभाजित था, पूर्वी टीला जिसको नगर टीला बोलते थे और पश्चिमी टीला जिसे दुर्ग टीला बोलते थे। पूर्वी टीला को इसमें नगर के समान नागरिक निवास करते थे, लेकिन जो पश्चिमी टीला था वो प्रशासनिक वर्ग के निवास हेतु था और मार्टिन व्हीलर ने माउंट एबी, ठीक है, हाँ, ये बेसिकली ये था कि ये कॉमन पीपल के लोगों के लिए, मतलब जो सामान्य नागरिक थे उनके लिए माना जाता था पूर्वी टीला, और जो थोड़ा एलिट क्लास थे या जो जो चलाते थे पूरे आईवीसी को, उनके लिए पश्चिमी टीला, ठीक है।
ये है देखिए, ये पूरा ऐसे था, सड़क बनी हुई थी, फिर अंदर अंदर एक घर थे, ये इनकी ओपनिंग थी, और मुख्य द्वार मेन गेट पे नहीं खुलता था, ये भी याद रखिएगा। और मजदूर के बैरक, श्रमिक आवास, ये देखिए पूरा मैंने बस बना दिया, आप एक बार रोक के से देख लेना, सब समझ में आ जाएगा कि संपूर्ण नगर की सड़कें एक दूसरे को समकोण काटती थी। ये क्वेश्चन आया है ऑक्सफोर्ड स्कर्स पद्धति पद्धति के तहत, ठीक। हड़प्पा नगर के मकानों के दरवाजे एक दूसरे के आमने सामने, ठीक है, एक दूसरे के आमने सामने गलियाँ, ओके। ईंटों का वृत्ताकार चबूतरा होता था और प्रशासनिक वर्ग के भवन ऐसे, ये देखिए ना दुर्ग टीला, जो कि वही ये नगर टीला है, ये दुर्ग टीला है, जो कि जिसमें प्रिविलेज क्लास लोग रहते थे। प्रवेश द्वार पूर्वी टीला, नगर टीला ये होता था, और सीधा नहीं खुलती थी, अंदर जाके खुलती थी वो, इसलिए इसको सिक्योरिटी पर्पज से भी काफ़ी माना जाता था कि काफ़ी सिविलाइज थी, ठीक है। कब्रिस्तान आर थर्टी सेवन, ठीक है, ये सिंपल की बात की गई है। तो चलिए आगे देखते हैं हड़प्पा नगर से प्राप्त अन्य अवशेष, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। तो स्त्री के गर्भ से निकलते हेतु पौधे की मूल मूर्ति, ठीक है, उर्वरा देवी कहा जाता है, उर्वरा देवी, ठीक है। और प्रसाधन, मंजूषा, श्रृंगार पेटी, सर्वाधिक अलंकृत मोहरे, ये तीनों कहाँ से मिली? हड़प्पा नगर से प्राप्त। नोट, सर्वाधिक मोहरे, ठीक है, मोहनजोदाड़ो से। बात करने वाली बात यह है, सर्वाधिक अलंकृत मोहरे की बात कर रहा है तो अलंकृत हड़प्पा, ठीक है, अलंकृत हड़प्पा और सर्वाधिक मोहरे, ठीक है, ये मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुई, मोहनजोदाड़ो से। मोहरों का निर्माण सेलघड़ी स्टेटाइट से किया जाता था। किससे? स्टेटाइट या सेलघड़ी। इन पर एक श्रृंगी बेल, हिरण, कुबड़दार बेल, भैंसा, पाशुपतिनाथ इत्यादि का अंकन मिलता है। किसका किसका? तो पाशुपतिनाथ सबसे इंपॉर्टेंट है, फिर भैंसा, कुबड़दार बेल, ठीक है, एक श्रृंगी बेल और हिरण। कौन कौन से जानवर, ये ऑप्शन देखिए पूछ लेगा, ठीक है, कि मोहरों पर, मोहरों के निर्माण में या फिर मोहरों पर कौन कौन से जानवर को मिला है, देखा गया है, किसका अंकन मिला है, तो याद रखिएगा, ठीक है। देखते हैं मोहनजोदाड़ो के बारे में। शाब्दिक अर्थ मृत्यु का टीला, इसे सिंधु का नखलिस्तान कहा जाता है। खोज 1922 ईस्वी में राखालदास बनर्जी साहब ने किया था। कहाँ पे? सिंधु प्रांत पाकिस्तान में के लरकाना जिले में स्थित है। नदी सिंधु नदी के दाहिने तट पर स्थित है, ठीक है। मोहनजोदाड़ो सिंधु नदी के दाहिने तट पर स्थित है। मोहनजोदाड़ो की सबसे बड़ी इमारत अन्नागार है। मोहनजोदाड़ो देश, मोहन, मोहनजोदाड़ो का सबसे बड़ा जो सार्वजनिक स्थल था वो स्नानागार था। धार्मिक महत्व, जॉन मार्शल ने इसे तत्कालीन विश्व का आश्चर्यजनक निर्माण कहा है। इसे विराट वस्तु या ग्रेट बाथ की संज्ञा दी है। तो great, great bath of Mohenjodaro आपको पता ही होगा, मोहनजोदाड़ो। मोहनजोदाड़ो से पशुपतिनाथ की मोहर मिलती है, जिसके चारों तरफ हाथी, भैंसा, गेंडा व व्याघ्र का अंकन मिलता है। जॉन मार्शल ने इसे आद्यतम शिव की उपमा दी है, ठीक है। मोहनजोदाड़ो से प्राप्त अन्य अवशेष है कांसे की नृत्यरत नारी, मंगोलियन पुजारी का सिर, हाथी का कपालखंड, ठीक है। और जो मंगोलियन पुजारी का सिर है उसकी खास बात है, आप गूगल पे डालोगे आपको आ जाएगा दाढ़ी मूछ युक्त पुरोहित राजा की प्रतिमा। ओके, इसमें नोट करने वाली बात यह है कि स्टुअर्ट फिकट ने मोहनजोदाड़ो को हड़प्पा की किसी विशाल साम्राज्य की जुड़ा राजधानी कहा है। अगला शहर की बात करते हैं चानूदाड़ो। चानूदाड़ो खोज कब व किसने की? तो 1930 से 31 ईस्वी में नानी गोपाल मजमूदार द्वारा किया गया। ठीक है, कहाँ पे? सिंध प्रांत, पाकिस्तान। उत्खनन 1935 में हुआ, किसके द्वारा? अर्नेस्ट मैके द्वारा। यह एक औद्योगिक नगर था। द इम्पोर्टेंट, ये काफ़ी जरूरी महत्वपूर्ण पॉइंट होता है कि यह एक औद्योगिक नगर था। ऑप्शन देगा कि इनमें से कौन सा औद्योगिक नगर था? चानूदाड़ो। ठीक है, मन के बनाने के कारखाने के साथ पीतल का, पीतल की इक्का गाड़ी के साथ और स्याही की दावत, लिपस्टिक व हाथी का खिलौना मिला। यहाँ से किसी भी प्रकार के दुर्ग के साक्ष्य नहीं मिले। ठीक है, यहाँ से कोई भी दुर्ग के साक्ष्य नहीं मिले। बात करते हैं लोथल की, तो कहाँ? गुजरात में। खोज उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में श्री रंगनाथ राव के द्वारा। यह एक औद्योगिक नगर था, ये भी बात याद रखिएगा। इसके पहले यह नगर भी औद्योगिक था। ठीक है, चन्नूदाड़ो यह एक औद्योगिक नगर था और दूसरा यह भी एक औद्योगिक नगर था। दो हो गए, चन्नूदाड़ो और लोथल। इंपॉर्टेंट वाली बात इसमें है, ठीक है, मन के बनाने के कारखाने साक्ष्य मिलते हैं। ठीक, और चावल व बाजरे के प्रथम साक्ष्य यहीं पे मिले। कहाँ पे मिले? लोथल में। चक्की के दो पार्ट के साक्ष्य यहीं पे मिले और बाट माप तौल के पैमाना का साक्ष्य यहीं पे मिला। ये तीनों साक्ष्य यहाँ मिले, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट लिख भी दिया गया है। अगला देखते हैं, लोथल से हमें गोदीबाड़ा डॉक यार्ड बंदरगाह के साक्ष्य मिलते हैं। ठीक है, नोट, लोथल का गोदीबाड़ा संपूर्ण सैंधव सभ्यता का सबसे बड़ा सार्वजनिक स्थल माना गया है। तो लोथल का गोदीबाड़ा पूरी सैंधव सभ्यता का सबसे बड़ा सार्वजनिक स्थल माना गया है। ठीक है, माना जाता है, माना गया है, जबकि हड़प्पा के अनुसार दूसरा सबसे बड़ा स्थल माना जाता है अन्नागार। ठीक है, हड़प्पा के, हड़प्पा का अन्नागार दूसरा है और गोदीबाड़ा का सार्वजनिक स्थल लोथल और गोदी, लोथल का गोदीबाड़ा सबसे ज़्यादा सार्वजनिक स्थल है। तो सबसे बड़ा कौन है? पूरे आईवीसी की बात करें तो गोदीबाड़ा जो कि लोथल का है और अन्नागार सेकंड पे है जो कि हड़प्पा का है। बस Godiwada number one, Annagar number two, that's it. आगे देखते हैं, अन्य प्राप्त अवशेष की बात करें तो खोपड़ी के शल्य चिकित्सा के साथ, कौवे व पंचतंत्र में वर्णित बालक चालाक लोमड़ी के साथ, घोड़े की मृणमूर्ति और हवन कुंड अग्निकुंड के साथ। तो ये देखिए अपन ने कुछ फोटो डाल दिए लोथल नगर व गोदीबाड़ा, देखिए कितना भयानक है ये आप एरिया देखिए। देखते हैं हड़प्पा के अन्नागार ये। फिर बात करते हैं कालीबंगा की। तो खोज उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी के बीच हुई, किसके द्वारा? अमलानंद घोष द्वारा। कहाँ पे? हनुमानगढ़, राजस्थान। उत्खनन की बात करें तो उन्नीस सौ इकसठ उन्नीस सौ तिरसठ में बीबी लाल व बी के थापर द्वारा। यहाँ से हल्की आकृति, लकड़ी से निर्मित हल व जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए। लकड़ी से निर्मित नालियाँ, कालीबंगा के मकान कच्ची ईंटों से निर्मित थे, अतः इसे दीनहीन बस्ती कहा जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन आपसे ये पूछेगा कि इनमें से कौन सी बस, इनमें से कौन सी शहर को, ठीक है, या सिंधु घाटी की सभ्यता के कौन से शहर को दीनहीन बस्ती कहा जाता है? तो याद रखिएगा कालीबंगा। कालीबंगा को क्यों कहा जाता है? क्योंकि मकान कच्ची ईंटों से निर्मित थे, ठीक है, और नालियाँ लकड़ी से निर्मित थी। इसमें हल्की आकृति और जुते हुए खेत के साथ भी मिलते हैं यहीं से, ये भी याद रखना है आपको। ओके, प्रेजेंट तो पता ही है हनुमानगढ़ राजस्थान में। यहाँ तीन प्रकार के शवाधान के साक्ष्य मिलते हैं। नंबर एक आंशिक शवाधान, नंबर दो पूर्ण शवाधान और नंबर तीन दाह संस्कार। नोट करने वाली बात इसमें यह है कि डॉक्टर दशरथ शर्मा ने कालीबंगा को तीसरी राजधानी बताया है। ओके, और बेलनाकार मोहरे प्राप्त हुई, एकमात्र पूरी आईवीसी का स्थल है सिंधु सभ्यता का जहाँ पे बेलनाकार मोहरे प्राप्त हुई, तो वो कौन सी है? वो है अपनी कालीबंगा, ठीक है। और प्रथम भूकंप के साक्ष्य यहीं से प्राप्त होते हैं। बात करते हैं सुरकोटड़ा की, तो कहाँ पे? गुजरात में। खोज किसने की? उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में जगपति जोशी द्वारा। यहाँ से घोड़े के अस्थि पंजर के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है, जो कि प्रमाणिक नहीं है पर मिले हैं। नोट बात करते हैं तो सैंधव सभ्यता के लोगों, सैंधव सभ्यता के लोग घोड़े से अपरिचित माने जाते हैं। धौलावीरा की बात करें तो गुजरात के भचाऊ तालुका तहसील में स्थित है। खोज उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ के बीच हुई, किसके द्वारा? श्री जगपति जोशी द्वारा। उत्खनन उसका उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ, आर एस बिष्ट, रविंद्र सिंह बिष्ट द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सैंधव सभ्यता का सबसे सुंदर नगर माना जाता है कौन सा? धौलावीरा, ठीक है। सैंधव सभ्यता का सबसे सुंदर नगर, ठीक है, धौलावीरा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब ये उसका कुछ डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि ये कोई शहर है, ठीक है, ये नहर और बांध के साथ मिलते हैं, प्राचीनतम स्टेडियम के साथ यही मिलते हैं, जल संरक्षण के साथ मिलते हैं। धौलावीरा एकमात्र ऐसा स्थल था जो तीनों भागों में विभाजित था, दुर्ग टीला, नगर टीला और मध्यम टीला, ठीक है। व्यापारी मध्यम टीला में दुर्ग टीला आपको पता ही है कौन था, नगर टीला क्या था, कॉमन लोग रहते थे, थोड़ा प्रिविलेज लोग रहते थे जो शासन चलाते थे, ठीक है, और मध्यम टीला व्यापारी वर्ग निवास के लिए। फिर बात करें धौलावीरा व राखीगढ़ी भारत के सैंधव सभ्यता के सबसे बड़े नगर माने जाते थे। ओके, इसी में सूचना पट के साथ सैंधव लिपि का अंकन का मिलता है। बात करते हैं सैंधव सभ्यता की सबसे, ये हो ही गया अपना, और इसमें सूचना पट भी था। बात कर, इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि प्राचीनतम स्टेडियम के साक्ष्य मिले, जल संग्रहण के साक्ष्य मिले, और धौलावीरा एकमात्र ऐसा स्थल था जो तीनों भागों में विभाजित था, दुर्ग टीला, नगर टीला और मध्यम टीला। आगे देखते हैं रोपड़ कहाँ है? पंजाब में स्थित है। खोज 1950 से इक्यावन की बीबी लाल द्वारा किया गया। उत्खनन 1956 से सत्तावन ईस्वी में स्वतंत्र लोकतंत्र में प्रथम उत्खनित क्षेत्र, ठीक है। यहाँ मानव के साथ कुत्ते के शवदान का प्रथम साक्ष्य मिला। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, काफ़ी ज़रूरी है कि मानव के साथ कुत्ते का शवदान का प्रथम साक्ष्य कहाँ मिला? तो पंजाब और रोपड़, ठीक है।
ओके, उत्खनन इतना हुआ ये तो पता ही है आपको, ठीक है। आलमगीरपुर की बात करें तो कहाँ पे? यूपी के जिला मेरठ में स्थित है। खोज किया उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में यज्ञदत्त शर्मा जी ने, उत्खनन उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में पंजाब विश्वविद्यालय के तत्वाधान में, ठीक है। यहाँ से हड़प्पा कालीन मृदभांड बर्तन, टेरिकोटा आग में पकाई हुई मिट्टी, तांबे का बना हुआ प्लेट और रोटी बेलन की चौकी, मनके इत्यादि चित्रों के साक्ष्य मिले। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो में अपन ने देख लिया पूरा हड़प्पा। ओके, और मैं आपको ब्रीफ में बता देता हूँ कि हड़प्पा के जो ख़त्म हुए हैं इसके पीछे अलग अलग थ्योरीज हैं। कोई कहता है कि बाढ़ आ गया था, कोई कहता है क्लाइमेटीज़ आ गया था, ठीक है, भूकंप जैसी, कोई कहता है कि आर्यन का इन्वेजन हो गया था, ठीक है। खैर उससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनता नहीं है क्योंकि सबके अलग अलग विचार हैं, लेकिन जो लिखित साक्ष्य है जो हम लोग को पढ़ना है वो इस पीडीएफ में पूरी था और आपको मैंने कवर कर दिया। आप इसको एक से दो बार देखोगे आपके सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, थैंक यू, बने रहिए हमारे चैनल पे, प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much.